Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों स्वागत है आपका Dream KBC GK YouTube channel पे। दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर भारत व विश्व के प्रमुख धर्मों से संबंधित General Knowledge के samanya gyan के 25 अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूँ। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगता है, नॉलेजेबल लगता है, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगता है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पर नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो वीडियो अंत तक देखिए, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। क्वेश्चन नंबर वन, शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना कहाँ कहाँ की थी? आदि गुरु शंकराचार्य ने चार मठों की स्थापना कहाँ कहाँ की थी? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट भी कर सकती हो और अपना नॉलेज भी चेक कर सकती हो। टोटल 25 क्वेश्चन है, 25 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन के आंसर आपके सही होते हैं आपको कमेंट करके हमें बताना है, खुद का नॉलेज चेक करना है। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी बद्रीनाथ, पुरी, श्रृंगेरी और द्वारका। तो उत्तर में बद्रीनाथ, दक्षिण में पुरी और, अ, पूर्व में श्रृंगेरी और पश्चिम में द्वारका में की थी। आदि गुरु शंकराचार्य ने चारों दिशाओं में भारत की चार मठों की स्थापना की थी और उनको हिंदू धर्म के पुनरुद्धारक भी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर टू, बौद्ध धर्म की किस एक शाखा में मंत्र, हठ योग एवं तांत्रिक आचारों की प्रधानता है? बौद्ध धर्म की किस एक शाखा में मंत्र, हठ योग एवं तांत्रिक आचारों की प्रधानता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर आप कमेंट कीजिए। वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी हीनयान। तो बौद्ध धर्म की हीनयान शाखा में मंत्र, हठ योग एवं तांत्रिक आचारों की प्रधानता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थ्री, सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे? सिखों के दसवें और अंतिम गुरु गुरु गोविंद सिंह किसके पुत्र थे? दोस्तों यहाँ पे जैसे जैसे आप आगे आगे जाएंगे वैसे वैसे थोड़े हार्ड और इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आते रहेंगे, कृपया वीडियो में अंत तक बने रहे। तो इसका आंसर है ऑप्शन बी गुरु तेग बहादुर। तो सिखों के दसवें और अंतिम, अंतिम गुरु गोविंद सिंह के पुत्र थे, अ, पिता थे गुरु तेग बहादुर। तो दिग-, गुरु तेग बहादुर के पुत्र थे गुरु गोविंद सिंह।
क्वेश्चन नंबर फोर, कीर्तन परंपरा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? कीर्तन परंपरा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कर दीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन है चैतन्य। तो चैतन्य महाप्रभु को कीर्तन परंपरा का जन्मदाता कहा जाता है। अगला question, question number five, very very important question है, भारत में ईसाई धर्म का प्रचार सर्वप्रथम किसने किया था? तो भारत में ईसाई धर्म का प्रचार सर्वप्रथम किसने किया था? सोचिए इसका आंसर, अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी सेंट थॉमस। तो सेंट थॉमस को भारत में ईसाई धर्म का प्रचार किया था उन्होंने सर्वप्रथम। Question number six, Mahatma Buddha Gautam Buddha द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? गौतम बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को क्या कहा जाता है? यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, सोचिए इसका आंसर, अगर आपको पता हो तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी धर्म चक्र प्रवर्तन। तो महात्मा गौतम बुद्ध द्वारा दिए गए प्रथम उपदेश को धर्म चक्र प्रवर्तन कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, हिंदू धर्म का आधार ग्रंथ है। तो हिंदू सनातन धर्म का आधार ग्रंथ क्या है? यहाँ पे चार ऑप्शन है, अगर आपको पता हो तो जल्दी से कमेंट कर दीजिए, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका आंसर है ऑप्शन सी वेद। तो हिंदू धर्म का आधार ग्रंथ वेद है। क्वेश्चन नंबर एट, किस वेद का कुछ अंश गद्य में लिखा गया है? यहाँ पे चार वेदों के नाम और नाम दिए गए हैं, इसमें किस वेद का कुछ अंश गद्य में लिखा गया है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी यजुर्वेद। तो यजुर्वेद का कुछ, कुछ अंश गद्य में है और पद्य में भी है, दोनों में रचित है यजुर्वेद। क्वेश्चन नंबर नाइन, अस्तो मा सदगमय, अस्तो मा सदगमय प्रस्तुत सूक्ति कहाँ से ली गई है? प्रस्तुत वाक्य कहाँ से लिया गया है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। तो इसका उत्तर ऑप्शन है ऋग्वेद से लिया गया है, अस्तो मा सदगमय प्रस्तुत पंक्ति। अगला क्वेश्चन, किस वैदिक ग्रंथ में यज्ञ कर्मकांड संबंधी बातों तथा प्रार्थना का संग्रह है? किस वैदिक ग्रंथ में यज्ञ कर्मकांड संबंधी बातों तथा प्रार्थना का संग्रह है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट कर दीजिए। सोचिए इसका आंसर। तो इसका उत्तर है ऑप्शन है ऋग्वेद। तो ऋग्वेद में ग्रंथ में यज्ञ, यज्ञ कर्मकांड संबंधी बातों तथा प्रार्थना का संग्रह है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, आयुर्वृद्धि आयुर्वृद्धि अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ मिलता है? आयुर्वृद्धि अर्थात जीवन का विज्ञान का उल्लेख सर्वप्रथम कहाँ से मिलता है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इस, इसका आंसर कमेंट कीजिए। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी अथर्ववेद में मिलता है आयुर्वृद्धि अर्थात जीवन का विज्ञान का सर्वप्रथम उल्लेख। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, महात्मा बुद्ध के पंचशील सिद्धांत का उल्लेख किस उपनिषद में मिलता है? महात्मा बुद्ध के पंचशील सिद्धांत का उल्लेख किस उपनिषद में मिलता है? अगर आपको पता हो तो इसका आंसर जल्दी से कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी छानगो छानग्यो उपनिषद। तो छांदोग्यो उपनिषद में मिलता है महात्मा बुद्ध के पंचशील सिद्धांत का उल्लेख, छांदोग्यो उपनिषद। याद रखना है आपको ये आंसर, ये कई एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे अंकित सत्यमेव जयते शब्द किस ऐतिहासिक ग्रंथ से लिया गया है? भारत के राष्ट्रीय चिन्ह के नीचे अंकित सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? इसका आंसर आपको पता होना चाहिए। वेरी वेरी सिंपल क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है ऑप्शन डी मुंडकोपनिषद। तो मुंडकोपनिषद से लिया गया है सत्यमेव जयते। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, महाभारत का फारसी अनुवाद है। तो महाभारत का फारसी अनुवाद यहाँ पे कौन सा ग्रंथ है? सोचिए इसका आंसर, अगर आपको पता हो तो जल्दी से कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी रज्मनामा। तो रज्मनामा महाभारत का फारसी अनुवाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीमद् भगवद गीता में है। यहाँ पे ऑप्शन सी अठारह अध्याय है और सात सौ संस्कृत श्लोक है। तो महाभारत के भीष्म पर्व से श्रीमद् भगवद गीता की रचना की गई है। और महाभारत के भीष्म पर्व में श्रीमद् भगवद गीता का वर्णन आता है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सर्वप्रथम किस उपनिषद में देवकी पुत्र एवं अंगिरा के शिष्य के रूप में श्री कृष्ण का उल्लेख मिलता है? सर्वप्रथम किस उपनिषद में देवकी पुत्र एवं अंगिरा के शिष्य के रूप में भगवान श्री कृष्ण का उल्लेख मिलता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी छांदोग्य उपनिषद। तो छांदोग्य उपनिषद में देवकी पुत्र और अंगिरा के शिष्य के रूप में भगवान श्री कृष्ण का उल्लेख मिलता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, जैन साहित्य को कहा जाता है। तो जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी आगम कहा जाता है जैन साहित्य को। क्वेश्चन नंबर एटीन, बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह किस ग्रंथ में है? बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह किस ग्रंथ में है? तो इसका आंसर है ऑप्शन डी सुत्त पिटक। सुत्त पिटक ग्रंथ में है बुद्ध के धार्मिक विचारों और वचनों का संग्रह।
Next question, question number 19, Old Testament, Old Testament किस धार्मिक संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है? ओल्ड टेस्टामेंट किस धार्मिक संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी यहूदी। तो यहूदी धर्म का धार्मिक संप्रदाय का प्रमुख ग्रंथ है ओल्ड टेस्टामेंट। अगला question, question number 20, very very important question है ये। पैगंबर मोहम्मद की कही गई बातें तथा उनकी स्मृतियां किस ग्रंथ में संकलित है? मोहम्मद पैगम पैगंबर द्वारा कही गई बातें तथा उनकी स्मृतियां किस ग्रंथ में संकलित है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर ऑप्शन है हदीस में वर्णित है पैगंबर मोहम्मद की कही गई बातें तथा उनकी स्मृतियां। क्वेश्चन नंबर 21, पारसियों का पवित्र धर्म ग्रंथ है। तो पारसियों का पवित्र धर्म ग्रंथ कौन सा है? अगर आपको पता हो तो जल्दी से इसका आंसर कमेंट कीजिए। तो इसका उत्तर है ऑप्शन सी जेंदावेस्ता। तो जेंदावेस्ता पारसियों का पवित्र धर्म ग्रंथ है। अगला question, question number 22, Torah किस धार्मिक संप्रदाय की पवित्र पुस्तक है? तो इसका आंसर है ऑप्शन सी यहूदियों की पवित्र पुस्तक है तोराह। क्वेश्चन नंबर 23, सिखों के पवित्र धार्मिक ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब, गुरु ग्रंथ साहिब के संकलन संकलनकर्ता कौन है? तो गुरु ग्रंथ साहिब का संकलन किसने किया था? तो इसका उत्तर है ऑप्शन है गुरु अर्जुन देव ने किया था गुरु ग्रंथ साहिब के का संकलन। अगला question, question number 24, very very important question है। यहूदियों का पूजा स्थल कह, कहलाता है। तो यहूदियों का पूजा स्थल क्या कहलाता है? तो इसका उत्तर है ऑप्शन बी सिनागांग। तो सिनागांग कहलाता है। और पारसियों का पूजा स्थल अग्नि मंदिर कहलाता है। और ख्रिस्तियों का चर्च और मजार किसका कहलाता है, कमेंट कीजिए। क्वेश्चन नंबर 25, सिंतो, सिंतो कहाँ का मूल धर्म है? सिंतो कहाँ का मूल धर्म है? इसका आंसर है ऑप्शन बी जापान। तो जापान का मूल धर्म है सिंतो। दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK YouTube channel subscribe नहीं किया है, आप हमारी चैनल पे नए हो तो दोस्तों आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को ऑन कर दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही फुल्ली नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों हमारी Dream KBC GK का फेसबुक पेज भी है, आप हमारा फेसबुक पेज लाइक कर सकते हो, ट्विटर पे भी फॉलो कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। हमारे वीडियो अच्छे लगते हैं तो अदर सोशल मीडिया साइट पे भी हम हमारा नॉलेज शेयर करते हैं, तो वहाँ पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हो। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमें सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।